आज का यह वीडियो उन सभी विद्यार्थियों के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है जो ITI के किसी भी ट्रेड से उनकी तैयारी कर रहे हों, चाहे वह फीटर हो, इलेक्ट्रीशियन हो या डीजल मैकेनिक का हो। इस वीडियो में हम आप लोगों को ड्राइंग के विषय में एग्जाम में हेक्सागोनल टॉपिक से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है उसके बारे में हम बताने जा रहे हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि आखिर एग्जाम में किस तरीका का क्वेश्चन ड्राइंग के इस टॉपिक से आता है। तो हम पहले क्वेश्चन एक बार पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक हेक्सागोन का निर्माण करें जिसकी प्रत्येक भुजाओं का माप 30 सेंटीमीटर है। तो एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है सेम टू सेम इसी पैटर्न पे रहता है, उसमें सिर्फ आपको ये भुजा परिवर्तित कर सकता है, ठीक ना। तो सबसे पहले देखते हैं हम कि आखिर सबसे पहले हम हेक्सागोन का निर्माण करने के लिए क्या करेंगे।
मोबाइल देखेंगे।
तो सबसे पहले एक हम सरल रेखा खींच लेते हैं। सरल रेखा हम खींच लिए। अब जो हमारे क्वेश्चन में दिया हुआ है कि उनकी प्रत्येक भुजाओं का माप 30 सेंटीमीटर है, तो हम स्केल लेते हैं और इसी भुजा पे हम 30 सेंटीमीटर माप के एक रेखा का निर्माण करते हैं, मुख्य रेखा। तो चलिए हम नाप लेते हैं, एक वन टू थ्री, यानी ये हो गया हमारा 30 सेंटीमीटर। फिर हम इसका नाम, नाम डाल देते हैं। ये बिंदु हो गया ए, ये बिंदु हो गया बी। अब हमारा जो रेखा है क्षैतिज रेखा, वो ए बी का निर्माण हो गया। इसको हम अब गहरा कर लेते हैं। अब हम डिवाइडर के द्वारा दोनों बिंदु पे 120 डिग्री के एंगल का निर्माण करेंगे। चलिए आइए निर्माण कर लेते हैं। देखिए आपका ये जो एंगल है सो ये 120 डिग्री का हो गया, 120 डिग्री हो गया। और फिर हम एक एंगल यहीं पे 90 डिग्री का बना लेते हैं।
और फिर इसी प्रकार हम बिंदु ए पे भी 120 डिग्री और 90 डिग्री का एंगल का निर्माण करेंगे। आपका ये जो एंगल है, ये एंगल ये हो गया आपका 120 डिग्री का। और फिर हम यहाँ पे एक और 90 डिग्री के एंगल का निर्माण करेंगे।
पापा हम यहाँ काम करिए ना तो हम मोबाइल में आए।
और फिर हम जो है सो बिंदु ए और बिंदु बी से, दोनों बिंदु से एक 90 डिग्री का और एक 120 डिग्री का रेखा खींच लेते हैं। हम जो अभी जो खींचेंगे वो एक बहुत ही पतली रेखा खींचेंगे, क्योंकि हमको फिर बाद में उसको मिटाना है। क्या कि यदि हम गहरी रेखा खींच लेते हैं तो हमारे ड्राइंग कॉपी पे दाग आ जाएगी जब उसको हम मिटाएंगे तब। तो चलिए आइए हम खींच लेते हैं यहाँ पे एक अस्सी, एक नाइन्टी डिग्री और एक, एक एक सौ बीस डिग्री, एक बहुत ही सिंपल रेखा के रूप में खींच लेते हैं ऐसे। और फिर एक 120 डिग्री का यहाँ से ऐसे। उसी प्रकार हम इस तरफ भी वैसे ही दो रेखा खींच लेंगे, एक 120 डिग्री और एक 90 डिग्री, ठीक ना। अब ये हम दोनों रेखा जब खींच लिए हैं तो हम अब दोनों रेखा पे 30-30 डिग्री का माप लेंगे। है कि आपके क्वेश्चन में बोल रहा है कि उस, उस हेक्सागोनल के प्रत्येक भुजा का माप 30 सेंटीमीटर है, इसलिए आइए हम दोनों भुजा पे 30-30 सेंटीमीटर माप लेते हैं। यहाँ हो गया आपका 30 सेंटीमीटर और फिर यहाँ पे हो गया आपका 30 सेंटीमीटर।
और जब यहाँ पे 30 सेंटीमीटर हम नाप लिए हैं तो अब ये दोनों भुजा का जो रेस्ट पार्ट है उसको हम मिटा देंगे। आइए मिटा देते हैं इसको। अब आइए फिर उसी प्रकार यहाँ पर हम एंगल का और निर्माण करेंगे। यहाँ पे भी हम उसी प्रकार 120 डिग्री के एंगल का निर्माण करने जा रहे हैं और उसी प्रकार इधर भी हम 120 डिग्री के एंगल का निर्माण करेंगे अभी जस्ट। तो अभी देखते हैं कि अब इसमें मेरा 120 डिग्री का एंगल ये हो गया, ये हो गया मेरा 120 डिग्री का एंगल, और इसमें है सो ये हो गया मेरा 120 डिग्री का एंगल। और फिर हम इसको फिर स्केल से इस बिंदु को इस बिंदु से होते हुए इसमें अब हम मिला देंगे और फिर इसको भी इस बिंदु से होते हुए इसमें मिला देंगे। तो इसको मिला देते हैं। ध्यान रहे बिंदु मिलाने में कहीं से भी किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इसमें भी उसी प्रकार बिंदु मिला लेंगे। और फिर जब ये सब काम हो गया तो हम ऊपर का जो ये दोनों बिंदु है ना, इसको यदि मिला देते हैं तो मेरा एक पूर्ण हेक्सागोन का निर्माण हो जाएगा। तो अब ये जो है सो मेरा एक हेक्सागोन का निर्माण हो गया। अब ये जो साइड में जो ढेर सारा रेखा जो हम खींचे थे उसको अब हम मिटा लेते हैं।
अब जब हम, हमारा जब पूरा ड्राइंग साफ हो गया है तो अब इसमें जो है सो जहाँ जहाँ थोड़ा थोड़ा जो है सो ड्राइंग मिट गया है उसको हम पूरा डार्क कर लेंगे। डार्क कर लेते हैं पहले इसको। अब हमारा हर एक भुजा डार्क हो गया है, ठीक ना। अब हम हर एक भुजा के एंगल को एक अपना नाम दे देंगे जिससे कि हमको हेक्सागोन का नाम लिखने में आगे सुविधा हो। तो हम यहाँ पे जो ए बी दिए हुए हैं तो आगे यहाँ पे A B C D E और एफ। तो अब जो है सो हम इसको कह सकते हैं कि हमारा A B C D E F एक पूर्ण हेक्सागोन का निर्माण हो गया है। तो हम उसके, हम अब इसके भुजा को दर्शाने के लिए इसके नीचे अब एक हम इसके जो है सो भुजा का माप नीचे में लिख लेते हैं। तो आइए उसका हम भुजा का एरो एक, एक बना देते हैं यहाँ पे छोटा सा तीस सेंटीमीटर का। तो ये हो गया मेरा तीस सेंटीमीटर। अब हम यहाँ पे लिख दिए हैं। अब इसके नीचे अब हम लिख देते हैं कि जब A B C D E F एक हेक्सागोन है जिसकी प्रत्येक भुजाओं का माप 30 सेंटीमीटर
नीचे चल।
है। अब ये आपका हेक्सागोन का पूर्ण निर्माण हो चुका है। तो हम जो ये आपको हेक्सागोन इस इस वीडियो में बताने की कोशिश किए हैं, ये जो यदि आपको एग्जाम में क्वेश्चन आता है ये तो कम से कम ये क्वेश्चन आपको एग्जाम में दस नंबर का रहेगा। और यदि आप सही सही साफ सुथरा बनाते हैं तो आपका जो है सो दस नंबर में लगभग नौ नंबर तो आपको फिक्स ही रहेगा। इसलिए इसी प्रकार का हम वीडियो अगले अगले जो हम वीडियो बना रहे हैं तो उसमें आपको हम इसके भुजा को सिर्फ चे, चेंज करेंगे और इसी प्रकार हम आपको आगे बताएंगे।